हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल mission 2 पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो बच्चों मैं हूं कैप सर और आज हम क्लास टेंथ का गणित का model paper, weekly test model paper set 3 को करने जा रहे हैं। और ये जो मॉडल पेपर है आपके Weekly Test के लिए यानी आज के टेस्ट के लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना और अपने सभी साथियों को शेयर जरूर कर देना। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और इस मॉडल पेपर के अंदर जितने भी महत्वपूर्ण सवाल दिए गए सभी सवालों को हम लोग एक एक करके सॉल्व करते हैं। देखिए इसका जो सबसे पहला क्वेश्चन है बच्चों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या है सवाल? उस बेलन का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या 7 सेंटीमीटर और ऊंचाई 14 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो बेलन का आयतन निकालना है। क्या करना है? बेलन का आयतन। ठीक है, तो बेलन का आयतन क्या होता है? तो पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, जिसमें आर चाहिए और एच चाहिए जो कि आपका दिया हुआ है। तो लिखेंगे यहाँ पे आर बराबर कितना दिया हुआ है? 7 सेंटीमीटर। ठीक है, और एच बराबर कितना दिया हुआ है? 14 सेंटीमीटर। ठीक है, जो दिया था उसको हम लिख लिए। अब यहाँ पे लिखेंगे बेलन का आयतन। क्या लिखेंगे? बेलन का आयतन। तो बेलन का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों? अभी हमने जस्ट बताया क्या होता है, pi r square h, pi r square h. ठीक है, तो पाई का मान बच्चा बच्चा लोग को पता है बाईस बटा सात इंटू आर का मान, आर का मान 7 दिया हुआ है, यहाँ स्क्वायर है इसलिए हम यहाँ लिखेंगे 7 गुना 7। ठीक है, दो बार चूंकि स्क्वायर था। यहाँ पे एच, एच कितना हो जाएगा? 14। देखो काट देंगे ऊपर नीचे से, तो 7 से क्या हो गया? 7 कट गया। ठीक है, क्या बचा ऊपर में सिर्फ? तो बचा 22 गुना और इधर 7 गुना 14। ठीक है, ये क्या बच गया यहाँ पे। अब इस सभी को हम गुना कर देंगे। ठीक है, सभी को हम क्या कर देंगे? गुना कर देंगे। तो चलिए 22 को पहले 7 से गुना करो तो कितना हो जाएगा? सात दूनी चौदह का 4, हाथ बचा एक, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, एक सौ चौवन। एक सौ चौवन को फिर 14 से गुना करो। ठीक है, तो गुना करो, चार चौके सोलह का छः, हाथ बचा एक, पंद्रह पैंतालीस चौके साठ और एक इकसठ, और एक सौ चौवन एक का एक सौ चौवन, तो कितना हो जाएगा? छः छः चार एक पाँच, छः पाँच ग्यारह, है ना, छः पाँच एक ग्यारह और हाथ बचा एक था, एक एक दो, तो इक्कीस छप्पन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। कितना हो जाएगा? इक्कीस छप्पन। ठीक है, इक्कीस छप्पन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल में। स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ले लीजिए। ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल आपका। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे उस शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी त्रिज्या 7 सेंटीमीटर है। ठीक है, आपको क्या करना है? शंकु का आयतन निकालना है जिसकी त्रिज्या दी गई है कितना? 7 सेंटीमीटर। ठीक है, और आपका क्या दिया है? ऊंचाई दिया हुआ है 15 सेंटीमीटर। ठीक है, आपको क्या निकालना है? तो शंकु का आयतन है ना, लिखेंगे शंकु का आयतन। तो शंकु का आयतन क्या होता है भाई? तो शंकु का जो आयतन होता है वो होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच. क्या होता है? देखिए सभी फार्मूला को आपको याद रखना होगा जुबान पे, तभी आपसे क्वेश्चन बनेगा, अन्यथा नहीं बनेगा। क्या लिखेंगे? एक बटा तीन, पाई का मान बच्चा बच्चा लोग को पता है बाईस बटा सात, आर, आर का मान कितना हो जाएगा? तो आर का मान दिया हुआ है 7, तो लिखेंगे 7 गुना 7 और एच का मान कितना था? 15 था, कोई दिक्कत नहीं। चलो काटते हैं फटाफट। देखो सेवन से सेवन कैंसिल हो गया, ये को तीन से कटेगा, यहाँ कटेगा, तीन पचे पंद्रह, ठीक है। ऊपर क्या बचा, तो ऊपर बचा बाईस गुना और सात गुना पाँच, ये बचा, गुना कर दो तो बाईस और सात पचे पैंतीस, ठीक है। अब जब बाईस और पैंतीस को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा जी, बाईस और पैंतीस को हम जब गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पैंतीस दूनी सत्तर, पैंतीस दूनी सत्तर, सात सौ सत्तर, कितना हो जाएगा, सात सौ सत्तर। तो सात सौ सत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बाईस और पैंतीस को गुना करेंगे तो सात सौ सत्तर हो जाएगा, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे आयतन पूछ रहा है, यहाँ पे क्यूब होगा, इस चीज को ध्यान दीजिएगा आप लोग, ठीक है। थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, यहाँ पे क्यूब होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, शायद ऊपर वाला में भी हो सकता है, ठीक है। देख लीजिए ऊपर में क्या था, स्क्वायर ही लिख दिए थे ना, यहाँ पे भी आपका क्यूब ही होगा, ठीक है, सब में क्यूब, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सवाल में, दूसरा नंबर भी आपका क्लियर हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं थ्री नंबर में, एक गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल वृत्त के क्षेत्रफल का होता है, ठीक है। तो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, फोर बटा नहीं कितना होता है, फोर बटा नहीं होता है यहाँ पे, गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, तो पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो गोले का जो पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो वृत्त का कितना है, तो देखिए इसके आगे क्या लगा हुआ है, चार है ना, तो चार गुना है। वृत्त का क्षेत्रफल का क्या है, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल वो चार गुना है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। क्लियर है ना। चलिए, मतलब कि वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर है और गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो इसका वृत्त का क्षेत्रफल का चार गुना है ये, है ना, तो उसी चीज को आपको यहाँ लिखना है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग, एक गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल जिसकी त्रिज्या 1.4 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है, ठीक है, गोले का जो कि आपका त्रिज्या दे दिया गया है 1.4 सेंटीमीटर, ठीक है, गोले का क्या निकालना है, कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखेंगे यहाँ पे, गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो गोले का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होता है, तो होता है फोर पाई आर स्क्वायर, क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो फोर लिखेंगे, पाई का मान बाईस बटा सात, बच्चा बच्चा लोग को पता है, आर, आर का मान कितना है, तो वन पॉइंट फोर गुना वन पॉइंट फोर, ठीक है। ये पॉइंट हटा के हम नीचे दस देंगे, पॉइंट हटा के हम नीचे दस देंगे, कोई दिक्कत नहीं। सात से कट गया, सात दूनी चौदह, फिर ठीक है, अब नहीं काटेंगे, काटेंगे क्या, नहीं काटेंगे, क्यों सर, क्योंकि जीरो वाला हमारा बहुत आसान होता है ऊपर करने से। चलो ऊपर जीरो वाला जब रहता है ना तो पॉइंट देना बहुत आसान होता है। चलो गुना करो फटाफट, कितना हो जाएगा, बाईस, बाईस चौके अट्ठासी, और इधर कितना बचा, चौदह दूनी अट्ठाईस, और नीचे कितना बचा, सौ बचा, ठीक है। तो अट्ठासी और अट्ठाईस को गुना कर दो, कितना करेंगे, अट्ठासी और अट्ठाईस को गुना करते हैं हम लोग, अट्ठासी गुना अट्ठाईस, तो हमारा हो जाता है चौबीस चौसठ, कितना हो जाता है, चौबीस चौसठ, यहाँ लिख देंगे चौबीस चौसठ, ठीक है। और नीचे कितना लिखा हुआ है, सौ। अभी सौ जो है ना, कितना जीरो है, दो ठो जीरो, तो पीछे से हम दो पॉइंट लगा देंगे, पीछे से हम दो पॉइंट लगाएंगे मतलब यहाँ पे लग जाएगा, तो कितना हो जाएगा, चौबीस पॉइंट सिक्स फोर।
ये क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है ना? तो इसीलिए हम इस दस दस को नहीं हटाए थे, क्योंकि आसान होता है गुना करके और नहीं पीछे से पॉइंट को बैठा दो, है ना। चलो प्यारे बच्चों समझ में आ गया तो इसको स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए और लाइक करेंगे, ठीक है, अभी तक नहीं किए हो तो। अगला सवाल देखिए यहाँ पे क्या है, आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन होता है। तो आर त्रिज्या वाले गोले का आयतन पूछ रहा है भाई, तो गोले का आयतन होता है चार बटा तीन पाई आर क्यू। कितना आसान सवाल पूछ दिया, डायरेक्ट फॉर्मूला है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग। एक शंकु की जिसकी त्रिज्या तिर्यक ऊंचाई एल दिया हुआ है, त्रिज्या आर दिया हुआ है, ऊंचाई एच दिया हुआ है, तो वक्र पृष्ठ क्षेत्रफल, ठीक है। तो शंकु, शंकु जो होता है बच्चों, शंकु इस तरीके का होता है, और शंकु का जो आयतन मतलब पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है वो होता है पाई आर एल। क्या होता है, पाई आर एल। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा। चलिए आगे देखिए, एक शंकु जिसकी ऊंचाई एच और आर है, तिर्यक ऊंचाई एल है, तो आयतन क्या होगा। तो अब यहाँ पे शंकु का आयतन पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है यहाँ पे, आयतन पूछ रहा है। तो आयतन जो हो जाएगा बच्चों ये हो जाएगा एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट हो जाएगा। जितने भी फॉर्मूला बता रहे हैं आपको एकदम जुबान पे रट लेना है, अच्छे से याद कर लेना है, ठीक है। आगे देखिए नेक्स्ट सवाल यहाँ पे क्या है, सिक्स सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त का एक त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होगा जिसका कोण साठ डिग्री है। बहुत ही अच्छा सवाल है, ठीक है। क्या क्या दिया है आपको, सबसे पहले वो लिख लेते हैं। तो आर दिया हुआ है कितना, तो छह सेंटीमीटर, और थीटा का मान कितना दिया साठ। अब त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालने बोल रहा है, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, तो त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है भाई, तो इसका होता है थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो थीटा कितना दिया हुआ है, थीटा यहाँ पे आपका दे रखा है साठ, तो साठ बटा तीन सौ साठ हो जाएगा। पाई का मान बच्चा बच्चा लोग को पता है बाईस बटा सात होता है सर। आर का मान कितना है, तो छह गुना छह लिख देंगे। चलो जीरो से जीरो, छः छक छत्तीस, छः से और छः कैंसिल हो गया, क्या बचा, तो ऊपर बचा बाईस गुना छः और नीचे बचा सात। तो बाईस और छः को गुना कर कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह और छः दूनी बारह एक तेरह, यानी कि एक सौ बत्तीस बटा सात सेंटीमीटर स्क्वायर आंसर हो जाएगा। कहाँ पे, option number one, option number one इसका सही हो जाएगा, ठीक है। जितने भी सवाल बता रहे बच्चों सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग क्या है, थीटा केंद्रीय कोण, थीटा केंद्रीय कोण आर त्रिज्या वाले त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालना, मतलब त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल क्या होता है, थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है। कहीं पे है सर, नहीं नजर आ रहा है, अरे भाई यही चीज है, देखिए ऑप्शन नंबर टू यही चीज है, ठीक है। थीटा को बस क्या कर दिया, इधर कर दिया, क्योंकि आपको पता है कि ऊपर वाले जितनी भी संख्या होती है वो गुना होती है, तो यहाँ पे लिख दिया पाई आर स्क्वायर और थीटा को इधर कर दिया और बटा तीन सौ साठ, बात तो बरोबर है, ठीक है। गुना में आप चाहे चार को पांच से गुना करो या पांच को चार से गुना करो, बात बरोबर है ना। ऑप्शन नंबर टू इसका राइट हो जाएगा, ठीक है। तो आपका अगर ऑप्शन इस तरीके से भी रहा थीटा बटा तीन सौ साठ पाई स्क्वायर तो भी आपको ध्यान देना है, और पाई स्क्वायर थीटा बटा तीन सौ साठ रहे तो भी, मतलब थीटा को हम इधर उधर कर सकते हैं, ठीक है, ऊपर में, लेकिन ऊपर में ही, नीचे मत करना है ना।
आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग, 21 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त का एक चाप केंद्र 60 डिग्री पर आंतरित करती है, चाप की लंबाई निकालना है। तो आर कितना दिया हुआ भाई, तो आर दिया हुआ 21 सेंटीमीटर, थीटा का मान कितना दिया हुआ है 60 डिग्री, ठीक है। आपको क्या निकालना है, चाप की लंबाई, क्या निकालना है, चाप की लंबाई। और चाप का लंबाई का फार्मूला आप लोगों को हम बताए थे, थीटा बटा 180 पाई आर, ठीक है। तो थीटा का मान कितना है 60 बटा 180 और पाई का मान बच्चा बच्चा लोग को पता है बाईस बटा सात, आर का मान कितना दिया हुआ है तो 21 दिया हुआ है, ठीक है। सात से सात, सात तिया इक्कीस, तीन से कट गया, देखो यहाँ पे जीरो से जीरो कट गया, छह तिया अठारह, तीन से तीन कट गया, तो क्या बचा सिर्फ का सिर्फ बाईस, बाईस सेंटीमीटर क्या हो जाएगा इसका परि ये चाप की लंबाई हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाएगा। चलिए फटाफट उतार लो, पहले वाले सेट में भी हम सारे सवाल ये सब करवा चुके थे, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग क्या लिखा हुआ है, त्रिज्या 4 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, इसका कोण 30 डिग्री है, संग, साथ ही संगत दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालना है। मतलब कि यहाँ पे दो चीज का निकालना है बच्चों, पहले सबसे पहले त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालना है, उसके बाद संगत दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल निकालना है। बहुत ही आसान है, देखो कैसे बनेगा। सो सबसे पहले आपका दिया हुआ है आर बराबर कितना दिया हुआ है 4 सेंटीमीटर, ठीक है, और थीटा का मान कितना दिया है तो थीटा का मान आपका दिया हुआ है 30। सबसे पहले हम लोग क्या निकालेंगे, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल। क्या लिख लेंगे, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल, त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल जो कि आपका लघु वाला होगा, मतलब छोटा वाला है ना, छोटा वाला, छोटा वाला है, ये लघु है आपका, ठीक है, हम अपना नाम दे दें, लघु मतलब छोटा। तो इसका क्या होता है थीटा बटा तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, ठीक है, जहां पे आपका पाई का मान कितना यूज करने बोल रहा है 3.14, तो लिखेंगे थीटा का मान कितना लिखेंगे यहाँ पे तीस बटा तीन सौ साठ, और पाई, पाई महाशय को हम लोग को क्या लिखना है 3.14 यूज करना है। ध्यान देना इस चीज को, फटाक से बाईस बटा सात मत बैठा देना, ठीक है। देखिए चूंकि आपका यहाँ पे दे दिया है सिंबल में। आगे देखिए आर, आर का मान कितना दे चार, तो चार गुना चार लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए जीरो से जीरो कट गया, बारह तिया छत्तीस, बारह से कट गया, चार तिया बारह, ठीक है। ऊपर में क्या बचा बच्चों, तो थ्री दशमलव एक एक चार और गुना चार, और नीचे बचा हमारे पास तीन, ठीक है। तो थ्री दशमलव एक चार को हम, थ्री दशमलव चार को हम तीन से जब गुना कर देंगे तो हमारा हो जाएगा कितना हो जाएगा, चौदह चौके छप्पन है ना, छप्पन और चार तिया बारह, मतलब कि बारह पॉइंट फाइव सिक्स हो जाएगा, और नीचे हमारा तीन बचेगा। इसको जब हम डिवाइड करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा फोर पॉइंट वन नाइन, ठीक है। ये सेंटीमीटर स्क्वायर इसका क्या हो जाएगा, लघु त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल, जो कि आप यहाँ पे जो कलर किया हुआ क्षेत्रफल है उसका, ठीक है। अब हम लोग को क्या निकालना है, दीर्घ त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। तो कैसे निकलेगा, तो आपको पता है बच्चों, चित्र आप देख रहे हो कि वृत्त का क्षेत्रफल में से हम अगर इस लघु वाले को हम घटा देंगे तो जो साइड वाला जो बच जाएगा वो दीर्घ त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल बच जाएगा। तो क्या करेंगे, वृत्त का क्षेत्रफल में से हम क्या करेंगे, लघु वृत्त त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल को घटा देंगे। लिखेंगे यहाँ पे दीर्घ त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल।
तो क्या हो जाएगा इसमें, कैसे निकलेगा, तो इसमें निकलेगा वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल माइनस लघु त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल। ठीक है, चलो तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, माइनस लघु त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल कितना है, फोर पॉइंट वन नाइन। ठीक है, तो पाई का मान कितना लिखने बोल रहा है, थ्री दशमलव एक चार, आर का मान चार गुना चार बराबर चार दशमलव एक नौ। ठीक है, तो अब इसको सबको गुना कर देंगे हम, चार चौके सोलह, सोलह और तीन दशमलव एक चार को हम जब गुना करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा पचास पॉइंट टू फोर। कितना हो जाएगा, पचास point two four minus four point one nine. ठीक है, पचास पॉइंट टू फोर को फोर पॉइंट वन नाइन से हम घटाएंगे तो हमारे पास हो बच जाएगा छियालीस पॉइंट एक। क्या बच जाएगा, छियालीस पॉइंट एक सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो दीर्घ त्रिज्या खंड का क्षेत्रफल जो आप निकल जाएगा वो कितना निकल जाएगा, छियालीस पॉइंट वन, और लघु का कितना निकल गया था, फोर पॉइंट वन नाइन। ठीक है, तो आप अच्छे से उतार लो और अच्छे से नोट कर लो, ठीक है, काम आएगा बाबू। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट सवाल क्या देखा है, आकृति में छायांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करें जहां ए बी सी डी भुजा चौदह सेंटीमीटर का एक वर्ग है। तो ये जो आप वर्ग देख रहे हो बच्चों, ठीक है, इस वर्ग का जो आप देख रहे हो, इस वर्ग में क्या कितना वृत्त है बच्चों, तो चार ठो वृत्त है। ठीक है, तो वर्ग में से, वर्ग का क्षेत्रफल में से हम चारों वृत्त का क्षेत्रफल को अगर हम घटा देते हैं तो जो साइड साइड में कलर किया हुआ भाग है वो बचेगा कि नहीं? सर जी बिल्कुल बचेगा। तो कैसे निकालना है उस चीज को आपको ध्यान देना है। ठीक है, कैसे निकालना है उस चीज को आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, वर्ग का क्षेत्रफल को निकाल लेंगे। क्या करेंगे, वर्ग का क्षेत्रफल को निकाल लेंगे। चलिए, तो कैसे लिखेंगे यहाँ पे, प्रत्येक है ना, लिखेंगे यहाँ पे प्रत्येक वृत्त का व्यास। क्या लिखेंगे, प्रत्येक वृत्त का व्यास। तो प्रत्येक वृत्त का व्यास कैसे निकलेगा बच्चों, तो आपको पता है कि इसका वर्ग जो है यहाँ से लेके यहाँ तक चौदह दिया हुआ है। ठीक है, इसका जो भुजा दिया हुआ है चौदह, तो व्यास कितना हो जाएगा, यहाँ से आधा और यहाँ से आधा, मतलब कि इसका जो व्यास निकलेगा वो निकलेगा कितना, चौदह बटा दो, आधा कर देंगे तो निकलेगा ना दोनों का व्यास, तो कितना हो जाएगा सात। मतलब कि प्रत्येक वृत्त का जो व्यास निकल गया वो सात निकल गया, मतलब सात सात, इसका भी व्यास सात, इसका भी व्यास सात। लेकिन क्या हम लोग को वृत्त का क्षेत्रफल में व्यास की जरूरत पड़ती है? नहीं। तो हम लोग को क्या जरूरत पड़ता है, तो हम लोग को जरूरत पड़ता है वृत्त का त्रिज्या, वृत्त का, वृत्त की त्रिज्या। तो वृत्त की त्रिज्या कैसे निकलेगा, तो व्यास का आधा करेंगे हम लोग। ठीक है, क्या करेंगे, व्यास का आधा, तो सात बटा दो कितना निकल जाएगा, सात बटा दो निकल जाएगा। ठीक है, अब लिखेंगे हम यहाँ पे छायांकित भाग का क्षेत्रफल। ठीक है, प्रश्न से, प्रश्न से, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा? तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल जो निकलेगा बच्चों, जो वर्ग का क्षेत्रफल में से हम चार वृत्तों का क्षेत्रफल को क्या कर देंगे, घटा देंगे। ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल टोटल में से हम चार वृत्त को घटा देंगे तो ये साइड साइड में जो बच जाएगा वही छायांकित भाग है। ठीक है, तो ये लिखेंगे हम लोग वर्ग का क्षेत्रफल माइनस चार वृत्तों का क्षेत्रफल। तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर। ठीक है, क्या होता है, भुजा का स्क्वायर और माइनस चार वृत्तों का क्षेत्रफल, चार इंटू पाई आर स्क्वायर वृत्त का क्षेत्रफल। ठीक है, भुजा कितना दिया हुआ है, चौदह, चौदह का क्या कर देंगे स्क्वायर माइनस चार इंटू पाई का मान बाईस बटा सात इंटू आर का मान, तो आर का मान आपका निकाले थे सेवन पॉइंट बटा दो, सेवन बटा दो गुना सेवन बटा दो। देखिए काटेंगे, सेवन से सेवन कट गया, दो को ग्यारह से कट गए और दो दूनी चार। ठीक है, तो क्या बचा यहाँ पे, चौदह को चौदह से गुना करेंगे तो वन नाइन्टी सिक्स माइनस दो ग्यारह दूनी बाईस और बाईस को सात से गुना करेंगे तो हो जाएगा एक सौ चौवन। तो एक सौ छियानवे में से एक सौ चौवन को जब हम घटा देंगे तो कितना बचेगा, तो बचेगा छः में से चार गया तो दो और यहाँ पे उन्नीस में से पाँच गया तो चार, मतलब कि बयालीस सेंटीमीटर जो हो जाएगा बच्चों इसका छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल जाएगा। ठीक है, चलो इसको भी नोट कर लो आप लोग फटाफट। ठीक है, क्या करना है आपको सबसे पहले, तो वर्ग का क्षेत्रफल में से चार वृत्तों का क्षेत्रफल को क्या कर देना है, घटा देना है। कितना आसान है। चलिए आगे देखते हैं, जो कि लास्ट सवाल है। अच्छा लास्ट नहीं, एक दो और बचा हुआ होगा ना। क्या है, 7.6 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड खींचे जो और इसे पाँच अनुपात आठ में विभाजित कर करे दोनों भागों में मापे। ठीक है, मैं देखिए यहाँ पे आप लोगों को चित्र पहले से ड्रॉ कर दिया इसलिए कि यहाँ पे आपको प्रकार और स्केल की जरूरत पड़ती। तो आपको देखिए जब भी इस तरीके से रहेगा तो 7.6 मीटर लंबा रेखाखंड खींचना है, मतलब कि यहाँ से ए बी की दूरी को आपको नाप लेना है 7.6। कितना माप लेना है, 7.6। ठीक है, उसके बाद क्या करना है, ये जो अनुपात दिया हुआ है पांच अनुपात आठ, ठीक है, तो दोनों को जोड़ देना है। तो पांच आठ कितना हो गया, तेरह। तो तेरह भाग में आपको इसको बांट देना है, जिसको हम लोग देख सकते हैं A one, A two, A three, A four, five, कहाँ तक, तेरह तक। आप चाहे तो नीचे भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ठीक है, अब क्या है, तेरह भाग में इसको बांट करके उसके बाद आपको देखिए पहला भाग को आपको पांच में काट देना है, तो पांच में आपको एक चाप काट देना है और यहाँ से एक लाइन खींच देना है। उसके बाद आठ, तो जो बच गया शेष भाग, जो पांच यहाँ हो गया, जो शेष भाग बच गया वो तेरह। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक आपको क्या कर देना है, मिला देना है। और उसके बाद आपको यहाँ क्या करना है, मापना है। ठीक है, मतलब एपी की दूरी को मापना है कितना होता है, तो 3.1, और बीपी की दूरी को मापना है तो ये कितना हो जाएगा, 4.5। ठीक है, तो आप इस तरीके से बना दोगे तो आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, अच्छे से नोट कर लो। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल हम लोग।
मॉडल बनाने वाली मिट्टी से ऊंचाई 24 सेंटीमीटर और आधार त्रिज्या 6 सेंटीमीटर वाला एक शंकु बनाया गया है। इस एक बच्चे ने इस गोले के आकार में बदल दिया है, गोले की त्रिज्या ज्ञात करें। बहुत ही अच्छा सवाल है बच्चों, ठीक है। मतलब कि शंकु था, ठीक है, एक मिनट, हाँ क्या था, शंकु था और शंकु को क्या बना दिया, गोला बना दिया, ठीक है। मतलब कि पहले जो था ना शंकु था, पहले जो था बर्तन वो शंकु था और अब बना दिया इसको गोला, ठीक है। चलो इसको कैसे बनाना है वो समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका सबसे पहले जो दिया है वह उसको लिखेंगे। शंकु का, शंकु का क्या क्या दिया है जी, तो शंकु का आपका दिया हुआ है आर दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर, ऊंचाई दिया हुआ है 24 सेंटीमीटर, क्लियर है, ठीक है। यहाँ लिखेंगे हम लोग प्रश्न से, ठीक है, प्रश्न से, ठीक है, मतलब कि जो शंकु को ही क्या कर दिया, गोला बना दिया गया है, ठीक है। तो जो शंकु का आयतन होगा वही गोला का आयतन होगा, तो इसीलिए दोनों का आयतन क्या होगा, बराबर होगा। तो यहाँ लिखेंगे हम गोले का आयतन, गोले का आयतन बराबर शंकु का आयतन। तो गोले का आयतन क्या होता है भाई, तो गोला का जो आयतन होता है ना, ठीक है, गोले का जो आयतन होता है वो कितना होता है, चार बटा तीन पाई आर क्यू। कितना होता है, चार बटा तीन पाई आर क्यू। और शंकु का आयतन कितना होता है, तो एक बटा तीन क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। चलो तो यहाँ पे देखिए अभी हम इसमें कुछ चेंजेस ज्यादा नहीं करेंगे, जो जो कटेगा ना उसको काट देंगे, क्योंकि बराबर का इधर और उधर है यार, सब गुना में है, है ना। तो ये देखो पाई से पाई कैंसिल हो गया, देखो नीचे तीन है तो नीचे से तीन कैंसिल हो गया, तो हमारे पास क्या बचा, तो फोर आर क्यू बराबर इधर आ, क्या बचा, आर स्क्वायर एच, है ना, आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो इस आर स्क्वायर एच को हम लोग क्या कर देंगे, जो मान दिया हुआ है ना उसी मान को हम लोग यहाँ पे बैठा देंगे। तो देखिए शंकु का आर कितना दिया हुआ है, तो शंकु का आर दिया हुआ है छह, तो छह गुना छह एच, एच का मान कितना दिया हुआ है, तो एच का मान आपका चौबीस दिया हुआ है। सर यहाँ पे आर का मान क्यों नहीं लिखे, अरे भाई तो गोले का तो आयतन निकालने बोल रहा है ना, तो गोले का आयतन तो मुझे पता तो नहीं ना है, तो इसीलिए हम लोग आर ही रहने दिए यहाँ पे। देखो ये चार है, ठीक है, क्या है चार क्यू, इधर से गुना कर दो तो कितना हो जाएगा छह छक छत्तीस गुना चौबीस, ठीक है। अब देखो ये आर क्यू हो जाएगा और यहाँ पे अगर हम इसको करें, ठीक है, तो कितना हो जाएगा छत्तीस गुना चौबीस और बटा में हो जाएगा चार, तो इसको काटेंगे तो चार छक चौबीस, कितना हो गया चार छक चौबीस। तो आर क्यू बराबर हम लोग ऐसा लिख सकते हैं, इसको छत्तीस गुना छः, ठीक है, और इसको अगर फिर से हम तोड़े छत्तीस को तो कितना हो जाएगा, अच्छा क्यू हट जाएगा, ये क्यू हट जाएगा, क्यों क्यू इधर आके किसमें हो जाएगा, अंडर रूट में, ठीक है। अब देखो यहाँ पे अंडर रूट में 36 है तो 6 गुना 6 गुना 6 लिख सकते हैं, क्योंकि 36 को दो बार बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो ये जब इस तरीके से अंडर क्यूब में रहेगा ना तो तीन जोड़ा का एक जोड़ा बाहर निकल जाता है, तीन जोड़ा में तीनों जो त्रिगल होता है उसमें से एक बाहर निकल जाता है, कितना निकला 6, मतलब कि गोले का जो त्रिज्या निकल गया वो कितना निकल गया, 6 निकल गया, कोई दिक्कत नहीं। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको गोले की त्रिज्या ही पूछ रहा था। चलिए, तो ये था मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों का सारा सवाल। मुझे आशा है कि आपको वीडियो पसंद आया, पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, ठीक है, और सभी बंदों को शेयर कर देंगे, ठीक है, सभी बंदे लोग को शेयर कर देंगे, ठीक है। बाकी कोई भी दिक्कत हमारा Instagram, Telegram, WhatsApp group, WhatsApp channel, चारों सोशल मीडिया का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहां से आप हमसे ऐड हो सकते हैं और बेझिझक हमसे कोई भी सवाल कर सकते हैं, ठीक है। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए बच्चों तो सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, घंटी का बटन होगा उसे भी दबा लेंगे ताकि हमारा पल पल के अपडेट आपको मिलते रहे, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.